नमस्कार मित्रों, कक्षा पाँच के हिंदी क्लास में आपका स्वागत है। मित्रों, इकाई सात, खाना खजाना, चित्रपाठ आपने अच्छी तरह से समझ लिया। आपने पाठ के अभ्यास को भी अच्छी तरह से समझ लिया। आज हम इस चित्रपाठ के स्वाध्याय के प्रश्नों को समझते हैं। तो आप सब तैयार हैं ना? तो चलो हम स्वाध्याय को समझते हैं। इकाई सात, खाना खजाना। मित्रों, यह एक चित्रपाठ है। इस चित्रपाठ को आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा। चित्र को देखकर ही पता चलता है कि यह रसोई घर का चित्र है। आप स्क्रीन पर देख सकते हो। रसोई घर में माता रसोई बना रही है। एक लड़का खाना खा रहा है। दादी माँ के हाथ में किताब है। दादी माँ किताब पढ़ रही है। रसोई घर में हमें बहुत सारी चीज़ें दिखाई दे रही है, जैसे कि थाली, डिब्बा, कप, कितली, चिमटा, फल की टोकरी, गैस, पानी का मटका, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही है। मित्रों, इस चित्रपाठ को आपने अच्छी तरह से समझ लिया है। इसके बाद अभ्यास के एक से पांच प्रश्न आपको समझ में आ गए होंगे। अब हम अभ्यास के बाद स्वाध्याय के प्रश्न को समझते हैं। प्रश्न एक, दोनों चित्र ध्यान से देखिए। चित्र में दस अंतर है, उन्हें ढूंढकर लिखिए और चित्र में मनचाहा रंग भरिए। मित्रों, यहाँ पर एक जैसे दो चित्र हमें दिखाई दे रहे हैं, चित्र नंबर एक और चित्र नंबर दो। मित्रों, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक जॉकर एक पहिया वाली साइकिल पर कुछ खेल दिखा रहा है। जो एक चित्र में है वह दूसरे चित्र में नहीं है। आपको वह अंतर को ढूंढना है।
देखो, चित्र नंबर एक में जोकर के जूते नीले रंग के हैं और चित्र नंबर दो में जोकर के जूते लाल रंग के हैं, आप देख सकते हो। देखो, चित्र नंबर एक में जोकर के पेट के ऊपर नीला गोला नहीं है, जबकि चित्र नंबर दो में जोकर के पेट के ऊपर नीला गोला है। इस तरह आपको और भेद ढूंढने होंगे। प्रश्न नंबर दो, पढ़िए, समझिए और लिखिए। यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है, चलो हम उसे पढ़ते हैं। लड़का, वाक्य बनाया गया है, लड़का स्कूल जा रहा है, मतलब कि एक लड़का स्कूल जा रहा है। एक लड़का यानी कि एक वचन। लड़के, लड़के स्कूल जा रहे हैं, यहाँ पर लड़के हैं, एक से ज़्यादा होते हैं तब हम लड़के बोलते हैं। तो लड़के स्कूल जा रहे हैं કે બાળકો સ્કૂલે જઈ રહ્યા છે। एक से ज़्यादा कोई चीज़, प्राणी या मनुष्य होते हैं तो वह बहुवचन कहलाता है। देखो, यहाँ पर पहला वाक्य है लड़का स्कूल जा रहा है। दूसरा वाक्य है लड़के स्कूल जा रहे हैं। पहले वाक्य में जा रहा है, है पर बिंदी नहीं है, और दूसरे वाक्य में लड़के स्कूल जा रहे हैं, है पर बिंदी आप देख सकते हो। आगे हम देखते हैं पुस्तक, उसका वाक्य हम बनाते हैं मेरे पास एक पुस्तक है। पुस्तक का बहुवचन होगा पुस्तके, पुस्तकें। उसका वाक्य हम बनाते हैं राजू के पास पांच पुस्तकें हैं। यहाँ पर बिंदी लगेगी क्योंकि यह बहुवचन वाक्य है। तो मित्रों, आपको इस तरह वाक्य बनाने होंगे। आप नए शब्द ढूंढकर भी बना सकते हैं।
जैसे कि केला तो केले, पट्टा तो पट्टे, छात्र तो छात्रे, टोपी तो टोपिया। बहुत सारे आप शब्द बना सकते हैं और उसको वाक्य में भी बदल सकते हैं। मित्रों, आपके पाठ्यपुस्तक में पेज नंबर बयालीस और तैंतालीस पर फल के नाम, अनाज के नाम और सब्जी के नाम दिए गए हैं। आप फल, सब्जी और अनाज तो खाते हैं, इसलिए आपको उसके नाम तो पता ही होंगे। फिर भी हम इस नाम का हिंदी और गुजराती में अभ्यास करते हैं। तो चलो हम इस नाम को पढ़ते हैं। यहाँ फल के हिंदी नाम के सामने गुजराती नाम दिए गए हैं। आप सब भी मेरे साथ पढ़ेंगे, ओके? अपने पाठ्यपुस्तक में देखिए, फल के नाम चीकू चीकू, नारंगी नारंगी, संतरा संतरा, अंगूर, द्राक्ष, अमरूद, जमरुख, आम, केरी, केला, केળું, खीरनी, रायण, जामुन, जांबू। सामने देखिए, नारियल, नारियल, फालसा फालसा, शरीफा, सीताफળ, અનાનસ અનાનસ, અનાર, દાડમ, ઈખ, गन्ना यानी कि सेरडी, खरबूजा, सकरतेती, आर्या, चिबड़ू, तरबूज, तरबूज। मित्रों, अब हम देखते हैं अनाज के नाम। ઉડદ ઉડદ એટલે કે અડદ. અડદની દાળનો ઉપયોગ આપણે ઈડલી, ઈદડા, ઢોસા બનાવવા માટે ઉપયોગ કરીએ છીએ. જ્વાર જ્વાર એટલે જુવાર, ચાવલ, ચોખા, બાજરા, બાજરી. આ જુવાર, ચોખા અને બાજરીના રોટલા બને છે.
મટર, મટર એટલે વટાણા. અરહર, તુવર, તુવર એટલે તુવેર, જેની દાળ પણ બને છે અને શાક પણ બને છે. ચના તો ચણા. મક્કા, મકાઈ, મકાઈના પણ રોટલા બને છે. મૂંગ, મૂંગ એટલે મગ, મગની દાળ પણ બને છે. अब हम देखते हैं सब्जी के नाम। आप लोग हरी हरी सब्जियां तो खाते ही होंगे। सब्जी खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है। અરવી એટલે અળવી. કંકોડા, કંકોડા એને કંટોલા પણ કહેતા હોય છે. ફૂલગોબી, ફુલેવર, લૌકી, દૂધી, ટમાટર, ટામેટાં, તુરઈ અથવા તોરઈ એટલે કે તુરિયું, પાલક, પાલક એ ભાજી છે. પ્યાજ, કાંદા, ડુંગળી, બેંગન, રીંગણ, મટર, વટાણા, રતાલુ, રતાળુ, અદરક, આદુ, શકરકંદ, સક્કરિયું, જમીકંદ, સુરણ એટલે કે સુરણ, કરેલા, કારેલા, કુમડા, કુડ્ડુ એટલે કે કોળું, ગાજર, ગાજર, ગ્વારફલી, ગુવારસિંગ, ચચરીડા, કુંદરું એટલે કે ટીંડોળા, આલુ, બટાકા, પરવલ, પરવળ, પુદીના, ફુદીનો, બંધગોબી, કોબીજ, ભીંડી, ભીંડો, મૂલી, મૂળો. ઓકે મિત્રો, તમારે આ શબ્દોનું વાંચન અને લેખન કરવાનું રહેશે।
विद्यार्थी मित्रों, इकाई सात खाना खजाना चित्रपाठ के स्वाध्याय के प्रश्न आपको समझ में आ गए होंगे। आपको इस प्रश्न अपनी नोटबुक में लिखने होंगे। तो अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, फिर हम एक नए इकाई के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।